Everyone, welcome back to our channel Savi's classes. आज हम कक्षा चार पाठ दो हमारा परिवेश पुस्तिका से स्थानीय पेशे एवं व्यवसाय पाठ पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप बताइए कि आपको कौन कौन सी चीज़ें पसंद हैं। कुछ चीज़ों के आप नाम बताइए। आपको नए नए कपड़े पहनना पसंद है, आपको खिलौने पसंद है, आप जिस कुर्सी और मेज़ पर अपनी पढ़ाई करते हैं वो कुर्सी मेज़ आपको पसंद है, आपको फल खाना पसंद है। तो आपको पता है कि ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं, इन सब चीज़ों को कौन बनाता है और ये सब चीज़ें दुकान में कहाँ से आती हैं, क्या आपको पता है? नहीं ना? तो यही बच्चों, यही पेशा है और यही व्यवसाय है। इन सब चीज़ों को बनाने वाले को ही व्यवसायी कहते हैं और जो ये चीज़ें बनाते हैं ये उनका पेशा होता है। तो चलिए हम देखते हैं कि कौन-कौन से व्यवसाय होते हैं और कौन-कौन से पेशे होते हैं। लकड़ी के कारीगर, ये रामू काका है। ये लकड़ी से नक्काशीदार फर्नीचर जैसे कुर्सी, मेज, सोफ़ा सेट, दरवाजे आदि बनाते हैं। सामान बनाने के लिए वो आम, शीशम, बबूल, सागौन, देवदार की लकड़ी का प्रयोग करते हैं। इनके पेशे को बढ़ईगिरी कहते हैं। लकड़ी का सामान बनाता है उनको हम बढ़ई कहते हैं और उनके पेशे को बढ़ईगिरी कहते हैं। रामू काका हथौड़ी, छेनी, रंदा, बरमा, रेती, रिंच, लोहे की आरी आदि औजारों की सहायता से लकड़ी के सामान बनाते हैं। तो उनको कौन-कौन से औजारों की ज़रूरत पड़ती है लकड़ी का सामान बनाने के लिए? हथौड़ी, छेनी, रंदा, बरमा, रेती, रिंच और लोहे की आरी। आपने आपके घर में भी लकड़ी की बनी हुई चीज़ें होंगी और वो किस लकड़ी से बनी है? क्या आपने क्या आपने अपने आसपास किसी बढ़ई के पास जाकर उसके औजारों और कार्यों को देखा है? अगर नहीं देखा है तो आप जाके देखिए और देखिए वो कौन-कौन से औजारों का प्रयोग करते हैं और आपके घर में लकड़ी की कौन-कौन सी बनी हुई चीज़ें हैं। अब हम पढ़ते हैं मिट्टी के कलाकार। मिट्टी हमारे जीवन में अनेक प्रकार से उपयोग में आती है। चित्र में मिट्टी से बनी चीज़ें दी गई हैं। चित्र को देखकर लिखिए कि इनका क्या उपयोग होता है। आप देख रहे होंगे यहाँ पर मटका है। मटका किस उपयोग में आता है? पानी भरने के। यहाँ पर दिए हैं, तो दियों में हम तेल डाल के रोशनी करते हैं। कुल्हड़ है, कुल्हड़ में हम जल पीते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिट्टी के बर्तन जो होते हैं इन कामों में प्रयोग आते हैं। मिट्टी की इन मिट्टी की इन सारी चीज़ों को बनाने वाले को कुम्हार कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? कुम्हार। कुम्हार बर्तन बनाने से पहले मिट्टी को ठीक प्रकार से गूंदते हैं, फिर उसको चाक के द्वारा फिर उसको चाक के द्वारा अपने हाथ से सही रूप देते हैं। बच्चों, ये जो आप देख रहे हैं यही चाक है। इस पर वो मिट्टी के बर्तन को सही आकार देते हैं। गीले बर्तनों को सुखाकर आग में पकाते हैं। बर्तन पकाने के लिए उन्हें एक जगह इकट्ठा करके उपले से ढक कर आवा तैयार करते हैं। फिर उसमें आग लगाते हैं। दो से तीन दिन के अंदर बर्तन पककर तैयार हो जाते हैं। दर्जी। दर्जी बच्चों क्या करता है? कपड़े सिलता है। हम अपने कपड़े कहाँ सिलवाते हैं? दर्जी से। आप जो सिले, आप जो कपड़े सिले हुए पहनते हैं वो हाथ और मशीन की सहायता से सिले जाते हैं। इन कपड़ों को सिलने वाले को दर्जी कहते हैं। दर्जी के उपकरण हैं कैंची, सिलाई मशीन, इंची टेप, सुई, धागा, बटन आदि। चित्र देखकर बताइए कपड़े सिलते समय दर्जी किन किन चीज़ों का उपयोग कर रहा है? तो दर्जी किन किन चीज़ों का उपयोग करता है? कैंची का, सिलाई मशीन का, इंच, इंची टेप का, सुई धागा और बटन का। तो ये सारी चीज़ें दर्जी कपड़े सिलने में उपयोग करता है। अब आप ये बताइए कि अनाज और फल को कौन उगाता है? किसान। किसान अनाज और फल उगाता है और हम उसको खाते हैं। खेती का काम करने वाले को किसान कहा जाता है। इन्हें कृषक और खेतिहर के नाम से भी जाना जाता है। ये खेती करने की प्रक्रिया में बीज बोने के लिए ज़मीन तैयार करते हैं, बीज बोते हैं, समय समय पर सिंचाई और निराई गुड़ाई करते हैं, रोगों से बचाव एवं देखभाल करते हैं। फसल पक जाने पर लोगों के उपयोग के लिए अनाज और सब्जियां उपलब्ध कराते हैं। कुछ किसान फल वाले पौधे की भी खेती करते हैं, जैसे केला, अमरूद, आम, पपीता, आंवला आदि। किसान फावड़ा, खुरपी, कुदाल, हंसिया, हल आदि औजारों की सहायता से खेती करता है। ये इनके औजार होते हैं। आप बच्चों जब खेत में जाते हैं तो वहाँ पर आप किसान को देखते हैं, वो वहाँ पर आप किसान को देखते होंगे काम करते हुए, तो उनके पास आप जाकर उनसे उनके औजारों का पता करिए कि वो किन किन औजारों का प्रयोग करते हैं खेती करने के लिए। लोहार। बच्चों, जो लोहे की चीज़ें बनाता है उसको हम लोहार कहते हैं। लोहार लोहे की चीज़ बनाने के लिए लोहे को भट्टी में गरम करता है। जब लोहा लाल गरम हो जाता है तब लोहार उसे मनचाहे आकार में बदल देता है। वो हथौड़ा, छेनी, भाती जिसको हम धोकनी कहते हैं आदि औजारों का प्रयोग करके फाटक, ग्रिल, रेलिंग, कुदाल, बर्तन आदि बनाता है।
राजगीर। बच्चों, जो हमारे घर बनाते हैं उनको हम राजगीर कहते हैं। जो आपके घर को मिट्टी, सीमेंट, गिट्टी, रेत, लोहा, लकड़ी आदि की सहायता से बनाता है उसे राजगीर कहते हैं। राजगीर जिन औजारों की सहायता से घर एवं बहुमंजिला इमारतों को बनाता है वे हैं हथौड़ी, छेनी, रंदा, कन्नी, सूत, साहुल, गुनिया, पाटा, पारा, लेबिल आदि। ये सारी चीज़ें राजगीर को सहायता करती हैं घर और इमारत बनाने में। डॉक्टर। बच्चों, आप जब भी बीमार होते हैं तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं ना अपना इलाज करने के लिए कि आप जल्दी से ठीक हो जाएं, तो जो हमारा इलाज करता है उसको हम डॉक्टर कहते हैं, चिकित्सक कहते हैं। अब आप यहाँ पर देखिए, राजू को बहुत तेज़ बुखार था। उसके पापा डॉक्टर को लेकर आए। डॉक्टर ने राजू के सीने पर अपना आला स्टेथोस्कोप रखकर जांच की। उसके बाद कुछ दवाइयाँ सुबह, दोपहर एवं शाम को नियमित समय पर लेने की सलाह दी। राजू ने पापा से पूछा कि डॉक्टर ने अपने कान से क्या लगाकर उसके सीने पर रखा था, वो क्या था और उससे उन्होंने कैसे जाना कि मुझे बुखार है। राजू की उत्सुकता को देख उसके पापा ने बताया कि डॉक्टर ने अपने कान से लगाकर जो मशीन उसके सीने पर रखकर जांच की थी उसे स्टेथोस्कोप कहते हैं। स्टेथोस्कोप की सहायता से दिल की धड़कन सुनते हैं और सीने और सीने एवं शरीर की कुछ बीमारियों का पता लगाते हैं। राजू बोला, पापा, डॉक्टर के पास जो उपकरण थे उनके नाम क्या हैं और वे किस काम में प्रयोग में लाए जाते हैं? दिल की धड़कन की गति आप भी पता कर सकते हैं। यदि आप 50-100 मीटर तेज़ी से दौड़े, अब सीने पर हाथ रखें, आपको अपने दिल की धड़कन तेज सुनाई देगी। मोची। बच्चों, जो हमारे जूते चप्पल की मरम्मत करता है उसको हम मोची कहते हैं। हम सभी जो चप्पल जूते पहनते हैं उनके टूटने पर मोची उनकी मरम्मत अपने उपकरणों की सहायता से करता है। अब मोची के औजार कौन-कौन से हैं, चलिए देखते हैं। कारबूट, जूता, सरौता, डेरी, झबिया, शिलापंच, सुई धागा, कुटावरी, ब्रश आदि। सफाई कर्मी। सफाई कर्मी हर सुबह गली मोहल्लों की सफाई के लिए निकल पड़ता है। वो साफ सफाई के लिए छोटी बड़ी विविध प्रकार की झाड़ू का प्रयोग करता है। कूड़ा कचरा उठाने के लिए उसके पास तसला, डलिया, बाल्टी आदि होती है। वो साफ सफाई के बाद निकले कूड़े कचरे को उचित जगह पर पहुंचाता है। वो गंदगी की सफाई करके हमें कई प्रकार के रोगों से बचाता है।
तो आपके घर के आसपास कौन-कौन से स्थानीय पेशे हैं, आप उनकी सूची बनाइएगा और वो किन-किन चीज़ों का प्रयोग करते हैं उसको भी लिखिएगा। अब बच्चों, इस पाठ का हम अभ्यास कार्य पढ़ते हैं। प्रश्न एक, प्रश्न का, किसान का क्या काम है? उत्तर, किसान खेती करने के लिए ज़मीन तैयार करते हैं। बीज बोने के कुछ दिनों बाद समय-समय पर सिंचाई और निराई गुड़ाई करते हैं। रोगों से फसल का बचाव एवं देखभाल करते हैं। फसल पक जाने पर लोगों के उपयोग के लिए अनाज और सब्जियां उपलब्ध कराते हैं। प्रश्न ख, आप बीमार होने पर किसके पास जाते हैं? इसका उत्तर है, हम बीमार होने पर डॉक्टर के पास जाते हैं। प्रश्न ग, सफाई कर्मी क्या-क्या काम करता है? इसका उत्तर है, सफाई कर्मी हर सुबह गली मोहल्लों की सफाई करता है। वो साफ सफाई के लिए छोटी बड़ी विविध प्रकार की झाड़ू का प्रयोग करता है। सफाई के बाद निकलने वाले कूड़े को उचित जगह पर पहुंचाता भी है। प्रश्न दो, खाली जगह भरिए। कुल्हड़, सुराही, मटका, मिट्टी के दीपक, दिए बनाने वाला कुम्हार कहलाता है। कुर्सी, मेज, लकड़ी के सामान बनाने वाला बढ़ई कहलाता है। खेत में गेहूं और सब्जी उगाने वाला किसान कहलाता है। बीमार होने पर दवा देने एवं सुई लगाने वाले को डॉक्टर कहते हैं। सीमेंट, बालू, ईंट की सहायता से मकान बनाने वाला राजगीर कहलाता है। प्रश्न तीन, स्थानीय पेशे से जुड़े व्यक्तियों एवं उनके द्वारा किए गए कार्य एवं बनाई जाने वाली वस्तुओं के नाम तालिका में लिखिए। तो यहाँ पर क्रम संख्या दी हुई है एक दो तीन। यहाँ पर आप देखिए स्थानीय पेशे से जुड़े व्यक्तियों के नाम दिए गए हैं, फिर उनके द्वारा किए जाने वाले कार्य और उनके द्वारा बनाई जाने वाली वस्तुओं के नाम हैं। तो सबसे पहला है लोहार। लोहार काम करता है, लोहे से विभिन्न वस्तुओं का निर्माण करता है और वो क्या-क्या वस्तुएं बनाता है? फाटक, ग्रिल, रेलिंग, कुदाल, बर्तन आदि ये वस्तुएं लोहार बनाता है। दूसरा है दर्जी। दर्जी कपड़े की सिलाई करता है और वो शर्ट, पैंट, कमीज, कुर्ता, सलवार, कोट आदि वस्तुएं आदि कपड़े बनाता है।
तीसरा है बढ़ई। बढ़ई लकड़ी से विभिन्न वस्तुओं का निर्माण करता है और वो कुर्सी, मेज, अलमारी, दरवाज़ा, खिड़की, सोफा बेड आदि वस्तुएं बनाता है। चौथा है मोची। मोची चमड़े से नई वस्तुएं बनाना और उनकी मरम्मत करता है। हमारे जूतों चप्पलों की मरम्मत मोची ही करता है। और वो क्या वस्तुएं बनाता है? जूते, चप्पल, पर्स, बैग आदि। राजगीर। राजगीर मकान बनाता है। वो छोटे बड़े वो छोटे और बड़े घरों का निर्माण करता है। छठा है कुम्हार। कुम्हार मिट्टी की वस्तुएं बनाता है और वो मटका, कुल्हड़, सुराही, दिया आदि चीज़ें बनाता है। प्रश्न चार, अपने आसपास के स्थानीय व्यवसाय से जुड़े किसी भी व्यक्ति के पास जाइए और उससे इन प्रश्नों पर बातचीत करिए। वे कौन-कौन से औजारों का उपयोग करते हैं? इन औजारों को कौन और कैसे तैयार करता है? ये औजार कहाँ से आते हैं? वे अपने पेशे से जुड़े कार्यों में क्या प्रक्रिया अपनाते हैं? वे अपने व्यवसाय से निकले उत्पाद को बाजार तक कैसे पहुंचाते हैं? तो ये सारी चीज़ें आप अपने आसपास जो स्थानीय व्यवसायी हैं उनके पास जाइए और उनसे उनके पेशे से जुड़े ये चीज़ें आप उनसे पूछ सकते हैं। तो बच्चों, अब आपको समझ में आ गया होगा कि स्थानीय पेशे क्या होते हैं और व्यवसाय क्या होते हैं और वे लोग किन किन चीज़ों का उपयोग करके वस्तुएं बनाते हैं। अब आपको समझ में आया होगा कि जो बाज़ार में दुकानों में चीज़ें आती हैं वे कहाँ से आती हैं, उनको कौन बनाता है और किन चीज़ों का उपयोग करके उन चीज़ों का निर्माण करता है। तो आशा करती हूँ आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आया होगा, इसका अभ्यास कार्य आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये पाठ अच्छे से समझ में आया हो, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।